Hello everyone, आप देख सकते हो, हम Microsoft Word को पढ़ रहे हैं और Microsoft Word के अंतरगत, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा How to calculate GST in Word, जैसे लिखा गया है कि How to calculate GST in Word ठीक है, MS Word में GST कैसे निकाल सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं So, देखिए आप थोड़ा सा यहाँ पे, मैंने यहाँ पे, आइटम आफ नेम यहाँ पे नीचे लिखिया है Quantity लिखा हुआ है, Price per piece है, और 18% GST इस वी मैंने लगाया है ठीक है, तो इसका Will जो है यहाँ पे देख सकते हो, 1720 रुपे प्रेंट हुआ है Total Bill, Without GST, और With GST, कुल दे रासी बता रहा है यहाँ पे, कि देख सकते हो, 2029 रुपे, 60 फैसे यहाँ पे क्या हुआ है उसको देना है, ठीक है, GST के साथ, 9% Yes GST कटा हुआ है, और 9% क्या है, CGST है ठीक है भी, तो 2 GST यहाँ पे यूज हुई है, Yes GST और CGST, यानि कि State GST और Central GST, ठीक है यहाँ पे लिखा है, टोटल बिल पेमेंट डीटेल, टोटल बिल बिल बिदाउट GST, यहाँ पे मैंने यह बताया है, आपको यहाँ पे, ठीक है 4 रुपिये, माइक 2 पीस है, 70 रुपिये, एक का अमाउंट है, तो 2 का 140 रुपिये हो जाएगा, जब यह सारा कुछ मैंने कल्कुलेशन कर लिया है, तो यहाँ पे देख सकते हो को उसका जोड़ आगया है, और फिर जोड़ का 9% निकाला है, SGST और 9% यहाँ पे CGST, और फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे टोटल इसका अमाउंट यहाँ पे बता दिया है कि इतना होगा, तो मैंने MS वर्ड में कैसे इसको बनाया है, आज किस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ, तो आईए वीडियो में लाच्ट तक बने रहेगा, डेफिनेटली यह चीज GST कैसे आप इसमें निकाल सकते हो, वर्ड में आपको समझ भे आ जाएगा, तो आईए स्टाट करते हैं, ओके तो मैंने पहले से सेट अफ कर रखा है, यहाँ पे हाव टू कैलकुलेट GST वर्ड यहाँ पे सेम सारा कुछ मैंने यहाँ पे लिखा है, बस मैंने कैलकुलेशन निकी है, आइटम का नाम डाल दिया हूँ, कॉंटी डिटी यहाँ पे लिखा हूँ, प्राइज पर पीस है, यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ पे GST है, देख सकते हो, 18% निकालना है, यहाँ पे बेल को हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे, देख सकते हो, कि यहाँ पे यह एक पीस कीबोर्ट करेंगा 220 रुपी की रेट से तो कितना इसका अमाउंट आएगा तो मैं यहां पर करसर रख लिया हूं ध्यान दीजी आप यहां पर लियाओट टैप पे जाना है आपको यहां पर क्लिक करोगे इसमें फार्मूला वाले ओप्शन से आपको क्लिक करना ह जैसे आप क्लिक करें तो फार्मूला यहां पर आपको च लिए आ पू поб Mountains करना है यहां पर किसमें करना करना है तो मैं अबligtर 2 010 कि और ने के 강좌 आवर फ्लेक्ट करना तो क्यास करो एह यहां पर product नाम का function आपको मिल चुका है बस इस पर click करेंगे तो product आ जाएगा अब किसका निकालना है आपको यहां पर इन्हीं का निकालना है ठीक है मतलब यह आइटम है और इसका प्राइज है तो इसका address आपको यहां पर डालना पड़ेगा तो यहां पर B column में लिखा गया है और community row में है one row और two row दूसरे row में है तो लिखूंगा यहां पर B2 इसका address क्या होगा इस cell का बीटू होगा ना फिर काम आदूंगा यहां पर अभी और इस cell का address क्या हो जाएगा सी टू हो जाएगा बस और इसके बाद आपको क्लिक करना है जैसे क्लिक करोगे आपने ग्यारपिस अगर आप की बूर्ड खरीदों के दो सब्सक्राइब तो कितना देना होगा आपको यहां पर 2420 इसी तरी के सिस्टेम इसका माउस का निकाल लेजे तो करसर रखने के तो मैंने हटाया इसको और यहां से प्रोड़क्ट को क्या करूंगा तैलेट कर लूँगा ऐसे यह प्रोड़क्ट फंक्शन है बस इसके बीतर इस सेल का आइडर्स यहां पर डाल दोंगा तो सारे आइटम तो बी और सी में ही लिखे गे हैं तो मैं यहां पर लिखूंगा अब यह क्या था यहां पर इसका आड अटरे शान डॉट्स का ही वें खर आऐगा तो लिखूंगा वेफीश का मत धू यहां पर दोएगा और नीखो कितना रुपय मुझे उस्से देना पड़ें आप पर देखो आप 2520 रूपिय अब ठीक इसी तरीके से पेंड राइव यहां पर दे रहा है तो यहां पर जाओंगा और करसर को रख लूँगा और फिर से आपको फार्मूले पर क्लिक करना है और यहां पर राइट किया गया है इसको पहले से आप इसे हटा लो और इसमें से प् nebp4 और कामा दो ऑना क्या लिखेंगे याँ पर यहां पर यह देखिए ठीक है क्योंकि pen drive जो लिखख़या है न साम्ने तुल यह देख सकते हो तो दो करने के बाद इन करने के कmä कि दूंा यहां से अगले सेल का क्या गारत लिखलत है तो यहां पर लिखोंगे यहां पर लिखा मैंने 5 और इसके बाद क्या लिख दूँंगा सी फाइफ राइट कर दूंगा और जस्ट उक्याली बटन पर क्लिक करता हूं यहां पर तो देख सकते हो 450 रुपिय नब्य रुपिय के हिसाब से पांच पीस का जो हैटफोन खरीद है आपने वह 450 रुपिय उसका टोटल हो जाएगा ठीक है अब इसका किसका रागया है माइक हम आपके वह appliance को दो पीसे और एक क्टरीट डिवा जहां बड़ेपर करने के बाद इसका एडस डूंगा तो इस बार किस इतना लिखने के बाद ओके पर क्लिक कर दूँगा तो आप देखोगे कि दो पीस का रेट यहां पर 140 रुपिय बन जाएगा अब आपने देखा किस तरीके से मैंने यहां पर से कैलकुलेशन किया है ठीक है अब ध्यान देजिए यहां पर टोटल यहां पर विलWisch निकालना है तो बस कर्सर arist रख लो और ठीक रखने के बाद फार्मूले पर जाके फिर से क्लिक कर दो के वला पर यहां पर जैसे क्लिक करोगे तो इसमें पहले से फार्मूला लगा हुआ है देख सकते हो सम एबब बस इनको ओके वाली बटन पर क्लिक करके सम करती जीए का ऐसे तो मैं क्लिक कर देता हूं तो सारे का सम 5700 कितना निकल गया है यहां पर 60 रुपी बीना जीस्टी का अब सपोर्द अगर आप जीस्टी अप कटाना चाहते हो त संख्या को यहां पर राइट कर लीजिए या फिर उस शेल का एड्रेस डाल दोगे तो मैं संख्या को यहां पर राइट कर देता हूं यहां पर 5 और इसके बाद क्या है 7 6 और 0 है ठीक है कितना परसेंटेज निकालना है 9 परसेंट तो मल्टिप्लाई का साइन देखे 9 परसे 10 और 9 परसेंट, क्लिएसट निकालोगे तो से महीं आएगा तो आप इसे सिंपली क्या कर सकते हो कौपी एंड़ क्या कर सकते हो पेस्ट कर सकते हो, तो यह देखिए, पेस्ट कर दिया, अब मुझे यह amount, यानि कि without GST, जो आपका amount आया था, और इस amount को, दोनों, तीनों को मुझे क्या करना पड़ेगा, आपके add करना है, तो add करने के लिए क्या करूँगा, करसर को रख लूँगा ऐसे, और इसके बाद, आ पे 5,760 रुपे पहले तो, तो 5,760 रुपया पैसे write कर सकते हो, प्लस का चीन यह आप यूज करोगे, 518, कितना 40, और फिर प्लस, 518, क्या यहां पे हो जाएगा, आपका 40 हो जाएगा, बस, इतना ही आपको यहां पे क्या करना है, write करना है, देख लो, मैंने क्या write किया है, ठीक है, यह yes, gst, cgst, और यह आपका without gst amount, just okay, बटन पर click करूँगा, result आपके सामने यहां पे मिल चुका है, आप देख सकते हो, कि 6,790 रुपय अस्टी पैसे, आपको gst के साथ आपको will pay करना पड़ेगा, so I hope आप लोगों ने देखा, कि किस तरीके से मैंने Microsoft Word के आपको बताया, so वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में वेल आइकन को हिट कर दीजिएगा, okay, thanks for watching this video, see you in the next video.